वाहे गुजी का खालसा वाहे गुजी की फते साड़ा हुंदा विशा बड़ा फिलोस्फिकल है एडिंग असी रख्या है तिथे गड़िये सूर्थ मत मन बुद दा कंसेप्ट ओफ क्रियाटिविटी अंड एस्थेटिक ड्वेल्मेंट और बड़ी साधी भाषा ही देखो ता नूँ उसी परसनेल्टी ड्वेल्मेंट भी कह सक देया गुरुबानी दी एक लाईन है जात में जोत जोत में जाता अकल कला भरपूर रहा के हर मनुख दे विच रोशनी है जो जोत है और उस जोत विच जड़ है उपर मात में ग्यान अडोप्ट के में करने है और ग्यान परगट के में करने है ए विचा है आजदा परसनेल्टी ड्वेल्मेंट नू अगर असी एक लाईनेज करिये के हाउ ए परसन थिंक, फिल एंड बेहेव क्रियेटिविटी जड़िया है कम्स फ्राम ए कॉन्फिलिक्ट ओफ आइडियाज और जड़ा एस्थेटिक है ए है अंदरली सुंदर्ता या सहच परसनेल्टी ड्वेल्मेंट दा जड़ा आजदा साड़ा के गुरुगरंस है वनुसार या गुरुबानी उनुसार परसनेल्टी ड्वेल्मेंट दा संकलब, क्रियेटिविटी या एस्थेटिक एक creativity, aesthetic जड़ा philosophical word है लेकिन जड़ा personality word है युनानी दा युनान तो आया है परसोना तो बने है और परसोना दा मतलब हुन दा मुखोटा तो आड़ा जड़ा विक्तित्व है ये मखोटा है ये असली नहीं है जो दो कोई मालक तो आड़े सामने खड़ा है तो आड़ा विक्तित्व है तो आड़ा मुखोटा हो रहा है जदो नोकर है तो उसी होर हो जाओगे जदो अपनी वाइफ नाल है तो आड़ा होर attitude है जदो मान नालो तो आड़ा होर attitude है किसे तो favor लेनी है तो आड़ा attitude हो रहा है किसे नाल कोई मतलब है, तक तो असी बिलकुल होर हो जान देओ, और पता नहीं कितने तरीकियां तो दे मखोटे से असी पायो इने, इन्हों जरा सोचन दी गाला है, अपने अंदर थोड़ा जा बैठे बैठे ही होने ही तो अडे मना विचे गाल जरूर आ रही हो और असलियत देखनी है प्रिसनेल्टी, ड्वेल्मेंटी ते एक छोटा बच्चा, जिस नो कुछ पता नहीं है, मालक है, नोकर है, गरीब है, अमीर है, जाद पात, कुछ नहीं है, ओ हर हालात इच ओई रहेगा, तो सारी स्तिथियां दे वेच, जिद इच कोई फरक ना हुए, तो बच अत्मा दे सबांद वेच, मेर तो पुछो, इस तो पहले मैं तो अनू दास देना चाहना, के पहले असली चेरे यादा पता लगा लो, नकली चेरे यादा मिलन, असली चेरे नाल नहीं हो सक्दा, असली सिरफ असली नल मिल सक्दा है, पहले जिदे तो अड़े अंदर अनुदूर करो यहाँ ना गाल इक एडम तेवदी के उते अकल दा लगे हुए ऐसी पेड़ ते नाल तकती लाई हो इसी परमात्मा ने के एक खाल जड़ा फल है एक खाना वर्जित है अकल दा पेड़ सी हो ते एक देन ओ खाले हासी उनना ने फाल ते अकल आगी ते ओ वेख अत्मा नो पता लगे हा उनने क्या हून मेरे को ताड़ी कोई जगा ने जीरिया इस्यान पाँ अकला चलाकियाने न यह उन जा थले उनने थले थले तरती ते सोट दिता सारे हनो ते दुनिया पैदा हुए एनिवे Man has three faces जिरे आम तो उरते हैं सी कहने हैं कि First you show to the world जिरा एक ताओ जिरा सी तोड़े सामने दुनिया दे सामने हैं सी show कर दे हैं Second जिरा अपने बिल्कुल नजदी की आनाल घर दे आनाल और third oh है जिरा You never show to anyone It is the to rest reflection के of who you are कि तुसी हो की ए तोड़ा अंदरा अपना मन जानदा है कि तुसी की हो ए जिरी मैं मखोटे हैं दी गाल कीती है तो जो असी आज एक टापिक रखे हैं देखो किसे भी society दा किसे भी कौम दा किसे भी मख़ब दा ओ कितनी कौम अमीर है ओ कितना देशवासी अमीर है या गरीब है इदा सबंद materialism नल नहीं है पैसे नल या खुश्याली जेडि फिजिकल खुश्याली नल नहीं है ए बिलोंग्स तु intellect कि ए कौम देविच intellect किन्न है सुर्थ किन्नी है इस कौम देविच इस समाई देविच सुर्थ किन्नी है और मैं गाल करदा न जंगल राज देविच एक कौनून है इट और बीटन या मार देव या मर जाओ सब इस समाई देविच define और be defined तो अड़ी इननी personality development होनी चाहिए तो अड़ी चिन्ने aesthetic होने चाहिए कि तुसी अपने आपनो define कर सको एज एड़ी आज बड़ी ज़रूरत है और जिन्ने दुनिया दे revolution होए ने तुसी पढ़ लो वो सारे revolution किते न कितो है उदे जनम दाता ने वो scholars ने वो पढ़ाई लिखाई वाले ने वो personality development वाले ने और दो thoughts ने ऐसे जिरे तो अनू तो आड़ी personality दास देन देने वह है the way you behave when you have everything in hand तो आड़ी कोल सब कुछ है और तो आड़ा behavior की है दुनिया नाल और दूसरा the way you manage when you have nothing in your hand और जो तो आड़ी कोल कुछ नी फिर तुसी के में behave कर देो एग जड़ी है इस गाल नो उसी आजलर बने है कि मैं अक्सर कहना होना कि Milton दी वर्डवाइड Milton दा आईसेकर डग सब ने भी कीता है कि Milton दी यां वर्डवाइड एक कविता होई है paradise lost और फिर दूजी कविता उसने लिखी सी paradise regain साधी ये इच्छ है paradise lost महसूस कर दे है जड़ों असी आसपस अपनी generation नो देख दे है या अपने social system नो देख दे है असी बड़े बार है वरान उनने है कि जड़ा गुर्णानक ने जड़ा सिखी दी गाल कीती एक ग्यान दी मेमा तो शुरू हो ऐसी हो बड़ा ग्यान दी गाल जड़ी वार वार रहते कीती गई सी पर गाल ले है कि गुरु गुबिन सिंग साब ने विद्या प्रेमी सन पांज सिख बनारस भेज़े सी भी जाओ वेदा दी study कार के आओ उनना ने कहा कि जी ऐस वेश भूशा दे चैसी तो अनू नहीं अपना सिखा सकदे वेदा दी गाल गुरु साब ने कैसी जेडी वेश भूशा हो के अंदे नो पाओ पर ज्ञान ले के आओ ए जेडी यां गाल ले कि जेडी उन सेंचरी दे विच चैसी विचर रहा होन ए विखावे नालता सिख अपने आपनों सर्वाइव नहीं कार पामाँगे ना किसे नो ऊपर बहाव कार पामाँगे किसे ते ए ओली ओली एन ओली क्वालिटी दी गाल है प्रसनेल्टी देनाल अपने IQ, EQ ते SQ एक इंटेलिजेंसी फिर एमोशन आगया फिर स्पिर्चुलिटी आगई इन अतिना दे मेल देनाल गाल होएगी कहने देना कि जिस विरिख जड़ा द्रखत जिनना वड़ा है उस दी जड़ा भी उनिया थलेने और उदी जान जड़ी ओ जड़ा दे विच्च है जड़ा दिख दिया नहीं है लेकिन सब कुछ जो विरिख दा जड़ी परसनेल्टी है विरिख दी जड़ी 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 जान है या विरिख जिमें खड़ा है उस अब जड़ा करके खड़ा है और तवड़ी भी परसनेल्टी तवड़ी अंदर इनर इंजिनरिंग में अक्सर एथे वर्ड यूज़ करदा कि जड़ी इनर दे है इनर जड़ी इंजिनरिंग है ओ जड़ी सानु ज़रूर समय नहीं पएगी ज़े तुसी समयदार हो, स्याने हो द्यानतदार हो तो अड़े विच जड़ा इलम है विचार है मंडी विजन और इनुस लेबस ओफ लाइफ भी कहनने आसी आज वड़ी ज़रूरत है के गुरुगरंद सहब दे मैं गाल थोड़ी जी कोड़ी है पर साचदा भी एक साड़ा लेक्चर हो गया कई वर उन्दे ना के बत तमीजी दी हद तक साच बोल रहा तो सच्ची गाल है के गुरुगरंद सहब दी मालक बनी सिख कौम नो अज समझन दी जरूरत है और समझान दी जरूरत है कि इसनो पढ़ना विचारना समझना समझाना इस साड़े अजन्डे चनी है और एक कोर्स दा शुरू करना अभी इस अजन्डे नो रिवाइव करना दी गाल सी कि मैं पहले गाल कहिए कि इसी गुरुगरंद सहब नो मन दे है गुरुगरंद सहब दी नी मन दे तो आज वकत जड़ा इलम दा है दलील दा है इसलिए असी चन्निया के साड़े जड़े बच्चे ने ओ बच्चे जड़ा परसनल्टी ड्वेलमेंट एए क्रेटिविटी ते एस्थेटिक जड़ी है ओ गुरुगरंद दे विच भरी पही है अगर उसनों असी स्टड़ी करांगे ते अपनी जड़ी परसनल्टी ड्वेलमेंट आज साड़े बच्चे सोने कपड़े पाले या आज काल दे फैशना दे साबनल कपड़े पाले असी अकसर देख देया हून गुर्दवारें विच ऐसे ऐसे कपड़े पहा के बच्चे आंदे ने कई वरी बड़ा फील होंदा है प्राबलम एए है के एजड़ी अस्थेटिक ते क्रेटिविटी ते प्रिसनल्टी ड्वेलमेंट उन्हों उन्होंने मिसंडरस्टेंड कीता है इस गाल नों सानूं बड़ा समय ना जरूरी है और अता ही समझ पावाँगे के यह गुरुग्रंस है ते गुर्बानी जड़ी सानूसेद दे रही है प्रिंसिपल नंदरपाल से जिरू बियम्ति करांगा के यह जड़ा आज the topic है इस topic ते रोश्टिपान वाहिगर जी का खालसा वाहिगरू जी की फते जया कि आप जी नौल हुने विचार कर रहे सन दी कंसेप्ट आफ एस्थेटिक्स एंड क्रियेटिविटी जी निवसी पंजाबी दे अंदर सोहुज कहने है एस्थेटिक्स नू क्रियेटिविटी सिर्जनात्मक्ता और जडी गुरुबानी दी तुक इस बारे समंद वेच आखी गई है तित्थे कड़िये सोरत मात मान बुद असी जड़ों गुरुबानी दी ट्रांसलेशन करना चाहिए तां कहीं बारी सोचना पहनदा है कि असी जड़े शब्द लबन दी कोशिश कर रहे है और जो गुरुबानी दा अर्थ के रहा है ओ मैच नहीं करदा बहुत सारी गल गुरुबानी दे अंदर जड़ी कीती गई है पाथ्षा जी ने उस गल नो पारती परिपेख वेच कीती है जड़ा प्रस्पेक्टिव है ओ इंडियन है और जे असी इंडियन प्रस्पेक्टिव दे विच गल करिए तन जड़े वेस्टन कंसेप्ट्स ने ओ कहीं वारी अधूरे जाप देने जड़ों art, aesthetics यह यही ही समजनदी कोशिश करिए कि art किनूँ कहें देन, aesthetics किनूँ कहें देन aesthetics जड़ा, art ता ऑ है ए अक्षण दी होवे तकव्धा बंदी है लेक बंद है, निभन बंद है, नातक बंद है गीत बंद है और जे ए आवास देविच होवे ताँ म्यूजिक बन जानदा है जे एस नू लाइना देविच या रंगा देविच ट्रांसलेट करिए ताँ ए जड़ा है पेंटिंग बन जाएगी कोई आर्ट फार्म बन जाएगी इवन पुरातन लोगा ने जेकर हथियार चलाऊं दी गल कीती गतके बाजी दी गल कीती नेजा बाजी दी गल कीती ते यह भी अपने आविच मार्शल आर्ट है फिर अस्थेटिक्स की ए जड़ी गल सुंदर है जड़ी गल परपोर्शन दे विच है जड़ों उस साड़े मन उत्ते पर बाव पॉंदी है मन विच रस पैदा करदी है तस साड़े मन दे विचों सोज पैदा होंदा है अस्थेटिक्स आदा है ए परमात्मा दी दित्ती दात है पूरे संसार दे अंदर पूरे विच्व दे अंदर पूरे उनिवर्स दे अंदर उस परमात्मा दा अनहद नाद चल रही है ए सारा कुछ जे नेचर नूँ वाचिए गुदर्द नूँ पेखिए ता सारा कुछ एक प्रपोर्शन दे वेच है एक हुकम दे वेच है एक नियम बद है ते जदम उनुक उसनु परसीव करता है उसनु अपने मान दे विच उसदा पर बावल लेंदा है ते वहा करता है उसनु सारी गल बड़ी अरेंजड नजर आउंदी है इवन द्रखत दे पत्ते लग दैगे बेठवेज होंगे पर नीज लागे तको गे ता ओवी एक अरेंजमेंट विच हैगे ने ते तानु ओदे अंदर भी एक खुबसूरती नजर आएगी आर्टिस्ट उसे खुबसूरती ने उगार दे अपनी पेंटिंग दे अंदर जड़ा अनहद नाद पूरी स्रिस्ट्री विच है म्यूजीशियन उसनु परसीव करदा है ओदी जड़ी सुर्थ है ओव उसनु नाद विच बदल दी है परसीव ओँ अनहद नो करदा है पर जड़ा ओउ उचारदा है जड़ा ओँ तो आन्नु एक राग देंदा है ओँ नाद वेच है अनहद तो नाद वेच साड़ी सुर्थ ट्रांसलेट करदी है तेमें कुदरत नो पेखे है जड़ा पेंटर है ओँ भी उस पेंटिंग नो अखरा देवे ओँ ने प्रसीव ता अंदर कीता है फिर उसनु एक अरेंजमेंट देंदा है अपने वलो ओदे अंदर जड़ा उनने सोहज अंदर माने है ओँ उसनु शुन्दर दे रूप विच परगट करदा है सोज है कि अन्दर दा रास है जड़ा तवाधे हिर्दे विच पैदा हूंदा है ऐसनू सोज रास आखे ते ए सटे परबात्मा वन्नू दित्ती होई दाध है किसे विचे वध हूंधि है किसे विचे एक काट हूंधि है हुन बड़ी एक कोई भी ऐसी चीज नहीं जिदे विच आर्ट ना होए उत वड़ा खाना बनाने है जे खाना स्वाधी है स्वाधी क्यों है ओस विच हर चीज मिकदार वेचे एक प्रपूर्शन दे वेचे है ओदे इच क्यो नमक मसाले वस्तू हर चीज एक मिकदार विचे तुसी तवाड़ा मन खुश हो जाना है तो आनू एक रस आन्दा है जरा जिनना नमक वद हो जाए जरा जिनना मसाला तेज हो जाए तो आनू स्वाध नहीं आन्दा कपड़े वी तवाड़े स्रीर ते फबदे ने जदो दरजी बिलकुल सही परपोर्शन दे वेचे तो आ आके देंदा है एवी अपने आप विच आर्ट है सो गल उस परपोर्शन नू परसीव करन दिया हुन सारे तो पहली गल ए आ जाएगी कि असी परसीव किस तरह करते हैं परसीव करन दे लई ओ कहन दे हन की तिन अवस्थावां हुन दिया ने साधी किसे भी चीज नू पेख जड़ जिए सारे तो पहली गल उंदिया मतला कि अध्य मैं थोड़ा जिना फरक रखांगा इंडियन फिलोसोफी एंड वेस्टरन फिलोसफी दे अंदर इंडियन साइन्स एन वेस्टरन साइच देंदर एक माढग जिना फरक है वो कि वे देक देने कि आसी परक दे किवे English इच उसनों perception केंदे हैं, Hindi, Punjabi विच उसनों पेखना केंदे हैं. जदो असी perceive करने हैं as per western psychology या science. वो केंदे हैं कि साड़ी आख इस तरह काम कर दी जमें camera काम करता है, जमें camera विच पिछे चितर बंदा है, इमिज बने हैं, इमिज जैसे अडियां nerves ते गया, nerves तो brain निच गया, brain उन्हों analyze कर दिये ते असी देख लेने हैं. Indian psychology एक स्वाल उठां दी है, वो केंदी है कि camera विच चितर पिछे बने हैं तो अडियां आख विच चितर बने हैं पर असी चीज बार क्यूं देख दे हैं? इस करके Indian psychology एक hypothesis है, एक imagine करके चल देने कि साधियां पांज ग्यान इंद्रियां, पांज करम इंद्रियां तो इलावा एक ग्यारवी इंद्री हुं दी हैं जिन्नों अंतह करण कहन देने हैं. वो जड़ी अंतह करण हैं, वो साधे स्रीर विचों बाहर निकल दी हैं. जिस वस्त नों छोंदी हैं, वो वस्त दा रूप ग्रहन करके फिर वापस चली जान दी हैं, इस करके सानूं वस्त बाहर दिशती हैं. अंतह करण नों बहुत विस्तार दिता गया है. अंतह करण दा ही पाग है, सुर्त अंतह करण दा ही पाग है, मान अंतह करण दा ही पाग है, बुद्ध अंतह करण दा पाग ही है, सदियाद. सो अंत्य करन नो एक बहुत विस्थार दिता गया और मैं इस जो आप जीनल गलसांजी कर रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर जो स्वन सिंग नेकी ने कताब लिखिया गुर्मत मनो विग्यान अंत्य करन दे उनने पूरा विस्थार दिता है इस दे अंदर मैं उना दी छोटी जीनी कटना कि असी पेखदे आं ते एसी पेखदे अंदर सुर्थ देना अला ओके ने जित्थे तोड़ी सुर्थी की है ओं यह तुसी पेख़ोगे उना दी कटना हो रहा है जड़ी ओनाने जिना दसंदडेयां दुर्मत वंजे मितर असाड़े सेही एक पुस्तक है उनना ने जिमें जिमें लोगानू मिले उनना नाल उनना ने गल कीती उनना तो जड़े अनभव ले ओ दी काल है केंदे निक वारी मैं ते पगत सिंग पाईवीर सिंग नू मिलनंगे प्रफेसर पगत सिंग केंदे आसी मिलनंगे ते रस्ते वीच एक माई मिली हाँ अज पाईवीर सिंग बड़े रंग वीच ने तुसी जरूर मिलो कहनदा है असी गे ते बड़े मगन सन अपने बाग दे विच टहल रे सन ते टहल दियां टहल दियां कहन लगे इशारा कीता मेरे पिछे आ जाओ कहनदे असी पिछे चलेगे ते एक जगा जाके पाईवीर सिंग बड़े मगन खलोगे कुछ देर खलोते रे ते फिर इशारा कीता एक की हो रहे है कहनदे ने पगज़ सिंग कहनदा है जी हो की रही है एक तितली है फुलां दे उत्ते मंडरा रही है आप रास असी वेस्ट दे अंदर परसेप्शन दे तिन लेवल्स लेने हैं इक कहने हा परसेप्शन किसे चीज नोँ वेखना एक कहने आ एप्रिशियेशन होंड़ है ज扂 कुसे किसे कि सिमली दे नाल जिमें सुनवरता दी गल करनी हों एप्रिशियेश्यन है पर कहन दी थेर्ड लेवल होंदा है अपर सेप्षून अपरिसेप्शन विजडम तो पैदा होंदा है जिस वेले तुसी तो अडि आतम विभोर हो जाना है मुनुक जो दो मुनुक दी जड़ी आतमा है उपर्मातमा दी हौंद नू महसूस कर दी है तो फिर अपरिसेप्शन होंदा है तो अड़ी सुर्थ किते टिकी है तुसी उस तिरह किसे वस्टुनु वेखोगे सुर्थ किते टिकी है सुर्थ कहने हन की ए कदे तह साधे शरीर नल जुडी लिए ते सिरीर दी लोड़ा नुही टो लेट कर दी है कोई कम करना होवे किसे अंजान देश विच चले जा ओग ते तुसी लब देऊ और कोई ट्रांसलेटर लब जाए, कोई दो पाशिया लब जाए, तो अडी गल नूँ जो तो अडी गल समझ दा होवे, दूसरे नूँ जिड़े अंजान देश विच हो तो अडी गल उत्हे जड़े शरीर दियां लोड़ा ने पोख लगी है, अत्रे लगी है, ठंड लगी है, हुँ नीद आई है, ते सुर्थ दे अंदर ओ जड़ी लोड़ा समा जाएगी, तुसी जद तक सुर्थ विच परगटना हुए पोख, तुसी खाओगे नहीं, बहुत वारी हुंदा है, लगगे हो, तुसी पोख नू पिछे चट देंदे हो, पोख तरे भी तु आनू विसर जान दी, बच्चा खेड बिच मस्त होए, उनू कुछ नहीं सुझदा, सिरफ खेड ही सुझदी है, ते वड़े बंदियां दा भी यही काम है, जदो अपने काम मिच मगन होन ता कहीं लुकस के, पारी, हैं गंटा भीद गया, लंच टाइम ही निकल गया, ते जदो कम कोई न होए, ते कुवेले भी फोख लग जाएगी, तो शुर्त तौ अड़े सिरीर दियां लोडा नू भी ट्रांसलेट कर दी है, शुर्त तौ अड़े मानसिक लोडानू भी ट्रांसलेट कर दी है सुर्थ सड़े जडियां मांसक लोड़ाने मांसक लुड़ा की ने मैं अपना परबाव पा सका मैं लोगानूं चंगा लगा मैं कोई मोखहोटा पाल हुआ जिमें पर्सोना दि गल कर रहें संथ की कि पर्सनेलिटी दा अर्थ ही मुखोटा पर्सोना कि जड़े ग्रीक दे नाटक कार जड़े एक्टर्स उन्दे सी और मुखोटे पा करके एक्टिंग करया कर दे सां जित्थों दी पर्सोना निकले या ते आज भी बच्चे यहां तुसी देख्या होना है एलेक्शन दे भी इचारा ने मोदी दे मुखोटे पाले सान ए दस्वन वास्ते कि असी ओस दे वाल हां रामलीला दे वेले कोई रामन दा कोई हनुमान दा मुखोटे पाके दे तुर्दे ने नाटक करन दे लई ते असी दुनिया मेंच नाटक की करने आ असलियत नहीं हूं दी साड़े शक् अच्छा था उस असली शक्षियत दिगल कर देने, असली शक्षियत की है, असी अपने होंगा पर गटावा करन दे ले, मखोटे पहन दे आ, पर तीसरी जड़ी गल है, सुर्थ आतम नू जदो छोंदी है, जदो शब्द नू सुनदी है, जदो शब्द विच जीवंदी है, जदो शब्द नू ट्रांसलेट कर दिया है, ते इस पौरे जीवन नू ट्रांस्फार्म कर जान दिया है, फिर ए सारे इस जीवन नू गुरुमुख वाला, गुरु वाला जीवन, जो गुरु दस्य है, उदे अंसार सुर्थ जड़िया है, ए पूरे जीवन नू टाल देन है जिम्हें पाइवीर सेंग लिख देने राना सूर्थ सेंग दे अंदर कहन दिन की जे सूर्थ जिनना सूर्थ नू उत्ते चुकोगे जिनना सूर्थ नू शबदे नाल जोड़ोगे ओना सिखी दे विच परिपा कहुंदे जावोगे सिखी दे गुर उतने ही परिगट हुंदे चले जानगे जिनना जिनना असी सूर्थ नू शबदे नाल जोड़ांगे पाठ्षा ने ते गाली यही की ते कि शबद गुरु सुर्थ तोनु चेला कि जदों सुर्थ सुने ते सुर्थों पाव है कि सुर्थों पाव ही है साड़े अंदर दा ओ केंदर बिंदू जित्थों दी असी त्यानमगन होने है ते जदों मनुख त्यानमगन हो करके शबद नो सुनदा है ते फिर अंदर दी जड़ी तोड़े कड़िये सुर्थ मात मान बुद्ध मात मती साड़ी मात साड़ी सुमात बनेंगी के कुमात बनेंगी पैड़ी मत आएगी के चंगी मत आएगी ये मत कड़ी जानी है असी चंगे पासे तुरना है केड़े पासे तुरना है ये जदों शबद नाल जुड़ेगी ता साड़ी मत भी कड़ी जाएगी मत मन मन नने नू सिहारी मनी खा इस नू इंटेलिजेंस के दें इंटेलिजेंस भी तो आड़ी ओनी शार्पन हो जाएगी क्योंकि जिनी साड़ी इंटेलिजेंस है उस दें उत्तें क्लाउट्स ने कि दें? इमोशनलिटी दे एक मैं छोटी जिनी गल आम तुर दे स्कूल दे कंटेक्स्ट वीच लेना टीचर पेरेंट्स रुखेंड़ी बच्छा थे बड़ा इंटेलिजेंट है बात शरार्तियं बहुत है एप पड़ाई विच त्यान नहीं करदा जिस करके बड़े चंगे नंब अंदर ले सकते हैं पर क्योंकि रुज्या होया है दुझे पैड़े शरारतन दे अंदर सो जदो एक क्लाउड खतम हो जाए एजड़ा ओसनों ओदी इंटेलिजेंस होते है पड़ा पाया है ओपड़ा हट जाए ते फिर बच्चिया ओना ही इंटेलिजेंट हो जाएगा हर दे अंदर एक बेसिक इंटेलिजेंस है पर ओँ इंटेलिजेंस ओनी वर्ति नहीं जान दी